उस प्रम्विता प्रमेश्वर को मेरा बढ़ना आज सर्थ कुर्णी मा है यानि वो कुर्णी मां जिस दिन हजार बश पहले रास हुआ था उस प्रम्चेतन सक्ति का उस प्रम्पिता का उस अनंद का वो समय कुछ लोग दुर्वा से देखते हैं कुछ लोग काम की दर्श्टी से देखते हुएं जिसके जितने जैसे विचार हैं जिसके जितनी जहां तक रुटी है जहां तक जिसकी पहुँश है वहीं तक वो विचार करता है वहीं तक हो सोचता है कुछ लोग उसे कामुक परवरती का भी मानते हैं लेकिन आप लोग जिरा निजार करना नौ वरस की आयो कितनी आयो होगी बादवस्ता और खेल रास्ता बड़ी अदूत बात है बड़ी अदूत गड़ना हो रही थी लेकिन समझने वाले तरक करने वाले गमिया धूनने वाले धूनते ही रहते हैं नौ वरस की आयों में कहां कांद कहां वासना कहां कोज़सी दिमिचार लेकिन फिर भी खोज़ करते रहते हैं उस प्रमात्मान उस प्रंचेतना उस प्रंपुस के अंदर टिविकार खोज़ते रहते हैं लेकिन जड़ा गोर करना उसके वानन का वो समय कैसा होता आपने मुल्ली सुनी होगी की मुल्ली होती है मुल्ली से उपर नाग होते हैं बासुरी भी होती है बेनू भी होती है लेकिन ये तीनों अलग अलग किसम के नाग होते हैं और तीनों का अलग अलग आवाज होती है और तीनों का अलग अलग परभाव होता है एक पस्मों के लिए बजा जाता है आपने सुना होगा कि जब वो बजाते थे सब पस्मों करके हो जाते थे और हीद रहता जब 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 — जब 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 इवोत्शें ने अपने अधरों से दोबजेत लगाई तो पस्मों तक धूरे चली आते थे सब्सक्षान के सुद्ट समय विव gast अन्द ने येशे ने किया थे सब्सक्राद सब्सक्ञ्य आख्षान होगा तुम्हारे यहां को सुना है कि गवाले एक बासुमें से अजारं पसों इकथा कर लेते हैं। तुम उसी को प्रमाग्मा मानते हो किया इसा सम्रो है। यह प्लिकुल बिना तरक वाला परसन हुआ। बिना तरक वाला खेत हुआ। लेकिन स्वामी हुएकानंद ने एक खुले के अंदर सटेज के बिना खड़े हो करके भासन देना सुरुतिया। जो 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 देते चले गई। जो जो बोलते चले गई। आत्मा विचार और मन जब उनका जुड़ाव हुआ। वो उनके सबद के तेज से, सबद के बढ़ाव से, वो इतना जितना पीछे हरते चले गई। वो उतना ही उनके नजदीक जाते चले गई। वो बहुत दूर कर चले गई। इसी तरह से लगवत सो मीटर के आज़ पास वो पीछे हरते चले गई। उन्होंने कहा तुम कहां आ चुके हो। लोगों ने कहा हम तो वही हैं जहां पर वैटे थे। स्वामी जी ने कहा कि पीछे मूर कर देखो। जब पीछे मूर कर देखा तो बहुत दूर आ चुके थे। फिर उन्होंने कहा आप लोग तो बुद्री जीवी हैं। वो तो केवर पुसु मातर थे। जब एक भूती जीवी सबत के इतने बढ़ावों से इतनी दूर तक आ सकता है। और मैं तो एक आम इसान हुनी। वो तो समय साथ साथ अपण पिता जेतन सकता उतर करके आए थे। और कहुंचे थे। कि फिल्कुल उसकी दागत का कोई अंदाजा नहीं। नहीं आज तक हुआ है। नहीं हो सकता है। तो इसी पकार से उसकी आई उनो परस की। और जब उन्होंने जब रास हुआ तो मासुरी का नाद नहीं बजा। नासुर। जब मुलिक अभी क्योंकि ये अलग अलग दोनों है। जब रास होता है तो रास के समय बेड़ों का नाद रोजा जाता है। बेड़ों का नाद जो खुशत कम सरेणी का नाद है। पुलिस में को इस तरी कुश्ता भेड नहीं रहता। जब उन्होंने रास की सरवात की। क्योंकि कामदेव को बड़ा इंकार हो गया था। कि मैं आपके उपर में भाव करते हुआ। इस कारण से श्री कुश्ता जी ने कामदेव को समय भुलाया और कहा कि आज ये सरद पूर्णीमा है। और आज रास की सुभात होगी। नारिया क्योंगी। सब कुछ होगा। लेकिन वो तो इस सब वस्कों से इस सब काम से सब से रिलेव हो चुके थे। और उची स्थित्य के महातुस बहुत दूर जा चुके थे। जो ही उनुने वेड़ी मुझाना सुभात की। जो भी गोपिया थी। जिस हालात में थी। चाहे अपड़े पहनी हुए थी। चाहे भोजन पका रही थी। चाहे शो रही थी। चाहे जिस भी हालात में थी। वैसे ही सब कार्य अपने छोड़ करके वासे चली हाई और चल पड़े ग्रंदान की ओर मनुवन।